हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास एट्थ की जो ये आपके पास लेटेस्ट एडिशन की NCERT की बुक है ना, इसका जो हमारे पास चैप्टर नंबर थर्टीन है introduction to graphs, तो चैप्टर हमने स्टार्ट कर दिया है। exercise 13.1 हम कर रहे हैं, जिसमें मैंने आपको क्वेश्चन वन और टू करा दिया है। आज मैं आपको क्वेश्चन नंबर थ्री इसका कराने वाली हूँ। ये भी आपके पास ग्राफ से रिलेटेड है। ग्राफ आपको बना के दे रखा है और इससे रिलेटेड तीन से चार क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। ग्राफ को स्टडी करके आपको क्या करना है, उन क्वेश्चन का आंसर करना है। ठीक है, पहले एक बार रीड कर लेते हैं कि जो ये ग्राफ हमें दे रखा है ये किसके ऊपर दे रखा है, क्या है इसके अंदर। कह रहे for an experiment in Botany two different plants, plant A and plant B were grown under similar laboratory condition. तो यहाँ पर दो प्लांट की इंफॉर्मेशन दे रखी है कि दो प्लांट हैं, एक plant A और एक plant B. ठीक है, their heights were measure at the end of each week for three week. तो जब ये ग्रो हो रहे थे ना, बड़े हो रहे थे, तो तीन हफ्तों तक उनकी हाइट को, दोनों के, दोनों प्लांट्स की हाइट को मेजर किया गया हर हफ्ते के एंड में। तो रिजल्ट आपको यहाँ दे रखा है, जैसे आप ये देख रहे हो कि जो ये डॉटेड वाला ये plant A है और जो ये स्ट्रेट लाइन वाला ये प्लांट बी है, तो एंड ऑफ वीक वन के बाद उनकी ग्रोथ इतनी थी, दो सेंटीमीटर इसकी, ठीक है, एक सेंटीमीटर इसकी और दो सेंटीमीटर इसकी। ऐसे सेकेंड वीक के बाद दोनों की ग्रोथ सेम थी, थर्ड वीक के बाद ग्रोथ इतनी थी। तो ग्राफ आपको पता चल गया किस टॉपिक पे बेस्ड है ये ग्राफ। अब इसके क्वेश्चंस देखो, क्वेश्चंस आपको ना नेक्स्ट पेज पे दे रखे हैं, यहाँ पर दे रखे हैं आपको क्वेश्चंस। कह रहे हैं how high was plant A after two week and after three week. Two week के बाद प्लांट की मतलब कितना बड़ा हुआ और थ्री वीक के बाद कितना बड़ा हुआ वो आपको बताना है फर्स्ट पार्ट में। तो अगर आप यहाँ पर देखो तो टू वीक के बाद जो प्लांट है वो सेवन सेंटीमीटर का है और थ्री वीक के बाद जो plant A है वो अगर हम यहाँ से देखें तो वो मेरे पास कितना होगा, ये है आपके पास plant A, तो वो है नाइन सेंटीमीटर का, है ना, क्योंकि वो एट और टेन के बीच में आ रहा है ना, तो नाइन हो जाएगा। तो बस आपको इसमें यही लिखना है। अभी मैं आपको सॉल्यूशन बता दूंगी कि कैसे लिखना है। पहले आप ग्राफ से सिर्फ क्वेश्चंस को समझ लो कि कैसे क्या क्या उनके सॉल्यूशन है। तो plant A जो है वो टू वीक के बाद कितना है, सेवन सेंटीमीटर है और थ्री वीक के बाद कितना है, टेन सेंटीमीटर है। क्लियर हो गया फर्स्ट पार्ट। सेकेंड पार्ट में कह रहे हैं how high was plant B. अब plant B की बताओ टू और थ्री वीक के बाद ही, तो टू वीक के बाद तो plant A और बी सेम ही थे तो सेवन ही रहेगा। थ्री वीक के बाद जो plant B है वो कितना हो जाएगा आपके पास यहाँ पर, वो हो जाएगा टेन सेंटीमीटर। क्लियर। तो ये सेकेंड पार्ट का आंसर हो गया। थर्ड पार्ट में आपसे क्या कह रहे हैं यहाँ पर, how much did plant A grow during the third week. Third week में प्लांट कितना ग्रो हुआ, तो देखो सेकेंड वीक में वो कितना था, सेवन सेंटीमीटर था और थर्ड वीक में वो था नाइन सेंटीमीटर, तो कितना ग्रो हुआ, सिर्फ टू सेंटीमीटर ही तो ग्रो हुआ, तो इसका आंसर आ जाएगा टू सेंटीमीटर। क्लियर हो गया सी पार्ट भी। चलो डी पार्ट देखो, पहले आप ऐसा करो सी पार्ट तक के आंसर्स देख लो कैसे लिखने हैं, उसके बाद डी पार्ट से करेंगे।
तो ये आपके पास सॉल्यूशन मैंने यहाँ पर लिख दिया है, कुछ नहीं किया है, बस वही लिखा है। फर्स्ट पार्ट में आपसे plant A का पूछा था, टू वीक के बाद वो सेवन सेंटीमीटर है, थ्री वीक के बाद वो नाइन सेंटीमीटर है। सेकेंड पार्ट में plant B का पूछा था, तो टू वीक के बाद तो वो सेम ही था, सेवन सेंटीमीटर ही था, थ्री वीक के बाद वो टेन सेंटीमीटर हो गया था। थर्ड पार्ट में आपसे पूछा था कि थर्ड वीक में प्लांट कितना ग्रो हुआ था, जो plant A था तो वो कितना ग्रो हुआ, टू सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये तीनों पार्ट के सॉल्यूशन आपके पास ये रहे, इस तरीके से आपको लिखने हैं। क्लियर हो गया। चलिए अब फोर्थ पार्ट से करते हैं यहाँ पर हम अपना डी पार्ट से। तो डी पार्ट में देखते हैं पहले हमसे वो क्या कह रहे हैं यहाँ। How much did plant B grow from the end of second week to the end of third week. Same ही चीज़ आपसे यहाँ पर भी पूछ रहा है कि plant B कितना ग्रो हुआ। तो देखो सेकेंड वीक में वो कितना था, सेवन, और थर्ड वीक में था वो टेन, है ना। तो बस यहाँ लिख दो plant B grow ten minus का seven is equal to three centimetre. ठीक है, आगे ये लिख देंगे to the end of to the end of the third week. Clear, ये हो गया आपका फोर्थ पार्ट का आंसर। फिफ्थ पार्ट देखो अब आप यहाँ, यहाँ आपसे कह रहे हैं during which week did plant A grow most, कौन से वीक में plant A सबसे ज़्यादा ग्रो हुआ। तो सेकंड में ही हुआ होगा। क्यों? क्योंकि देखो अगर आप यहाँ अपने graph को अगर एक बार आप देखो तो वो फर्स्ट वीक में वन सेंटीमीटर था और सेकेंड वीक में वो सीधा सेवन सेंटीमीटर हो गया। तो सेकेंड वीक में ही तो ग्रो हुआ है ना। तो हम इसको यहाँ लिख देते हैं plant A grew the highest during second week. Clear. चलिए नेक्स्ट उसके बाद एफ पार्ट देखते हैं क्या है क्वेश्चन, देखते हैं पहले क्या है हमारे पास। क्वेश्चन है हमारे पास during which week did plant B grow least, सबसे कम वो कब ग्रो हुआ, लीस्ट पूछ रहा है यहाँ पर। तो देखो वो फर्स्ट वीक में आपके पास टू सेंटीमीटर था, सेकेंड वीक में वो सेवन हो गया, थर्ड वीक में वो कितना हो गया आपके पास टेन सेंटीमीटर हो गया। तो थर्ड वीक में ही तो हुआ। अच्छा स्टार्टिंग जीरो से थी, तो देखो फर्स्ट और सेकंड के बीच में कितने का गैप है, यहाँ पर टू और सेवन है, फाइव का गैप है। और यहाँ जीरो से शुरू हुआ था, जीरो से वन के बीच में टू का गैप है यहाँ, क्योंकि वो फर्स्ट वीक में सिर्फ टू सेंटीमीटर ग्रो हुआ था। और थर्ड वाले में अगर मैं देखूँ सेवन से टेन में थ्री का गैप है, तो सबसे कम कब वो ग्रो हुआ, फर्स्ट वाले वीक में हुआ ना, उसके बाद तो वो बढ़ रहा है। तो इसमें हम लिख देंगे यहाँ पर least during first week. Clear है? एक पार्ट और रह गया आपके पास जी पार्ट, उसको और कर लेते हैं, फिर ये वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। पहले क्वेश्चन रीड करते हैं। Were the two plant of the same height during any week shown here, specify. कह रहे कि क्या ऐसा है कि जो ये दो प्लांट हो सेम हाइट के हों किसी वीक में? बिल्कुल सेकेंड वीक में था ना, दोनों सेवन सेंटीमीटर पे ही तो थे यहाँ पर सेकेंड वीक में। तो बस आपको ये लिखना है, at the end of second week plant A and plant B were of the same height. ठीक है, हो गया कंप्लीट क्वेश्चन नंबर थ्री आपका। सिर्फ ग्राफ को आपको स्टडी करना आना चाहिए, उसके बाद क्वेश्चंस के आंसर तो आप इजीली दे सकते हो। ठीक है, आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में करेंगे। कहीं पर भी दिक्कत लगे इस क्वेश्चन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ इन वीडियोस को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you.